Hello friends, jagranjosh.com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं syed सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने बांस औद्योगिक पार्क की आधारशिला रखी है? सही जवाब असम है, ऑप्शन डी। तो असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने डिमा हासाओ के मांदेर डिसा गांव में एक बांस औद्योगिक पार्क, जिसे कहते हैं अंग्रेजी में बैम्बू इंडस्ट्रियल पार्क की आधारशिला रखी है। परियोजना को डोनर मंत्रालय से 50 करोड़ रुपए से लागू किया जाएगा। एक बार पूरा हो जाने पर यह परियोजना क्षेत्र की अर्थव्यवस्था में एक नए युग की शुरुआत करेगी और स्थानीय युवाओं के लिए रोजगार के व्यापक अवसर भी पैदा करेगी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अमेरिका में चीन के नए राजदूत के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है ऑप्शन ए, किंग कॉन्ग। तो अमेरिका में चीन के नए राजदूत के तौर पर किन गैंग या किंग गोंग जिसे कहा जाए उनको नियुक्त किया गया है। किन ने चीन और अमेरिका के बीच बेहतर संबंध बहाली को लेकर आश्वासन दिया है और कहा है कि मैं अमेरिका के लिए काम करना चाहता हूं कि इसे जल्द ही महामारी से मुक्ति मिले। और आपको बता दें कि किन 2006 और 2014 में चीन के विदेश मंत्रालय में प्रवक्ता की भूमिका निभा चुके हैं। अमेरिका में किन 11वें चीनी राजदूत हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन।
हमारी वेबसाइट jagranjosh.com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अमेरिका ने हाल ही में भारत के टीकाकरण कार्यक्रम में सहायता के तौर पर कितने करोड़ डॉलर की मदद की घोषणा करी है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी, 2.5 करोड़ डॉलर्स। तो 28 जुलाई 2021 को अमेरिका ने भारत के टीकाकरण कार्यक्रम के लिए सहायता देने की बात कही है, उसके तौर पर 2.5 करोड़ डॉलर की मदद की घोषणा करी है। 2 दिन के दौरे पर भारत आए अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन, उन्होंने ये कहा कि ये फंडिंग भारत में वैक्सीनेशन की सप्लाई चेन को मजबूत जो है करेगी और लोगों की जान बचाने में काम भी आएगी। साथ ही इसके ज़रिए वैक्सीन को लेकर फैलाए जा रहे भ्रम, हिचकिचाहट को भी दूर करने के साथ में और स्वास्थ्य कर्मियों की ट्रेनिंग में भी इसमें मदद मिल सकेगी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो सवाल है कि इंटरनेशनल टाइगर डे, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस निम्न में से किस दिन मनाते हैं? सही जवाब है ऑप्शन डी 29 जुलाई। तो विश्व भर में 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे जो है इसको कहा जाता है, या फिर ग्लोबल टाइगर डे भी कहा जाता है, इसको मनाया जाता है। ये दिवस जागरूकता दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। विश्व में जो बाघ हैं उनकी लगभग 70% आबादी भारत में रहती है, ऐसा जो है प्रकाश जावड़ेकर ने पिछले साल पर बताया था हमें। और देश में अभी 2967 बाघ हैं, जबकि पूरी दुनिया में केवल 3900 बाघ हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि 70% जो है बाघ की जो पॉपुलेशन है वह भारत में ही है। आपको बता दें विश्व में भारत की अतिरिक्त बांग्लादेश, भूटान, कंबोडिया, चीन, इंडोनेशिया, लाओ PDR, Malaysia, Myanmar, Nepal, रूस, थाईलैंड और वियतनाम में भी बाघ पाए जाते हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। निम्न में से किस देश ने भारत सहित अपनी कोविड-19 रेड लिस्ट में शामिल देशों की यात्रा करने वाले नागरिकों पर 3 साल के लिए यात्रा प्रतिबंध और भारी जुर्माना लगाने की घोषणा करी है? इसका सही जवाब ऑप्शन डी सऊदी अरब। तो सऊदी अरब ने भारत सहित अपनी कोविड-19 रेड लिस्ट जो है उसमें शामिल देशों की यात्रा करने वाले नागरिकों पर 3 साल के लिए यात्रा प्रतिबंध और भारी जुर्माना लगाने की घोषणा करी है। सऊदी अरब कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने के लिए तमाम कदम उठा रहा है। सऊदी अरब ने हाल ही में कोरोना के नए वेरिएंट के मद्देनजर रेड लिस्ट में शामिल देशों का नाम जारी किया था। इसमें अफगानिस्तान, वियतनाम सहित भारत का भी नाम शामिल है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। सवाल है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे निम्न में से किस दिन मनाते हैं? तो सही जवाब है ऑप्शन ए 28 जुलाई। तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस पूरे विश्व में जो है 28 जुलाई को मनाया जाता है और ये दिवस लोगों में इस बीमारी की रोकथाम, परीक्षण और उपचार के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। हेपेटाइटिस होने पर ये शरीर में कई तरह अन्य दिक्कतों का भी कारण बनती है। हाल ही में आए विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के मुताबिक पुरुषों में हेपेटाइटिस का असर उनकी फर्टिलिटी पर भी पड़ता है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। सवाल है कि भारत की प्रिया मलिक ने हंगरी में आयोजित विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में निम्न में से कौन सा पदक जीता है? सही जवाब है ऑप्शन सी स्वर्ण पदक। तो भारत की प्रिया मलिक ने हंगरी में जो अभी आयोजन किया जा रहा है विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप का, उसमें स्वर्ण पदक जीता है प्रिया मलिक ने और उन्होंने महिलाओं के 73 किलोग्राम भार वर्ग में पदक ये जीता है। 2019 में पुणे में आयोजित खेलो इंडिया खेलों में भी उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था और जो है इसके बाद फिर उन्होंने दिल्ली में आयोजित 17वें स्कूल खेलों में स्वर्ण पदक भी जीता। प्रिया मलिक अगले 2024 में पेरिस में होने वाले ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व करने में सक्षम हो सकते हैं। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा, IMF ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए देश की जीडीपी ग्रोथ रेट को निम्न में से कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? सही जवाब है ऑप्शन बी 9.5%। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने सही जवाब दिया है। तो आपको बता दें कि इसकी बड़ी वजह यह है कि कोविड-19 की जो दूसरी लहर है उससे देश की आर्थिक स्थिति पर बुरा प्रभाव पड़ा है। इससे पहले IMF ने चालू वित्त वर्ष में देश की आर्थिक वृद्धि दर 12.5% रहने का अनुमान जताया था। हालांकि अगले साल के लिए IMF ने देश की आर्थिक वृद्धि दर अनुमान को बढ़ाया है। अब एक सवाल आपके लिए, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर आपको हमें बताना होगा। हाल ही में दिल्ली की किस युवा खिलाड़ी ने राष्ट्रीय महिला ऑनलाइन शतरंज का खिताब जीता है? आपके ऑप्शंस कोमल अग्रवाल, वंतिका अग्रवाल, सोनम अग्निहोत्री या फिर प्रियंका सचदेवा। आप अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh.com।